इसमें हम लोग जो प्रुफाइलेक्टिक बताते हैं जो मैं अपने तरफ से कॉमनली हर पेरेंट को एडवाइज करता हूं कि जब आप ब्रस करते हैं उसी समय बच्चों को ब्रस कीजिए तो बच्चा आपको देखके फॉलो करता है बच्चा आपको देखके समझता है कि बच्चा पापा कर रहे हैं ममी कर रहे हैं तो मुझे भी करना चाहिए दूसरा बच्चों के लिए स्पेस्फिक पेस्ट आता ह नॉर्मल जो हम बरे वाले पेस्ट में फ्लूराइड कंटेंट जादे होता है, बच्चों में डिफरेंट कंटेंट होता है, तो कई सारे ब्रांड हैं, जैसे कीडो डेंड, चीरियो ऐसे करके, अधिकतर जो डेंटल प्रोड़क्ट बनाती है कमपनिया, कॉलगेट जुनियर, यह सारे पेस्ट हैं, जो बच्चों को देना चाहिए, और उससे बच्चे को टूथ ब्रस कराना चाहिए, तो पहला तो यह हो गया कि आप अपने साथ टूथ ब्रस कराएए, दुसरी बात बच्चों के मुँँ में थोड़ा जहांक के भी देखिए, अगर कोई ब्लैक पॉ जैसे आज कल बड़ा प्यार जहलगता है, लोग केट विरिज का चॉकलेट बच्चों को देते होते हैं, तो जो भी मिल्क प्रोड़क्ट आप देते हैं, आइधर मिल्क या कोई भी स्वीटनर, तो बच्चे को उसके बाद पानी जरूर पिलाए, देखना पड़ता है कि द बच्चा मूँ में बोटल लगाए, रात बर सो रहा है, ऐसे केसे में क्या होगा कि नर्सिंग बोटल केरीज हो जाएगा, तुथ डैमेज हो जाएगा, बच्चा फिर परिसान होगा, रोएगा और पैरेंट भी परिसान होगे, तो इससे बचाओ का यही तरीका है कि पैरें गाएगा, दूसरा बरस करना और तिसरा खाने पीने में कैसे बच्चो को कंट्रोल करें या उनको अवेयर करें कि बच्चा कैसे खाओ, डॉक्तर साब, अब जैसा कि अब आप ट्रीटमेंट के सिलसले में हमें फ्लोराइट ट्रीटमेंट के बारे में बता रहे थे, इसके अलावा भी अगर बच्चों के दातों में जब दिक्कते हों तो fluoride treatment के अलावा और क्या काया ऑलाज है टेखेंट कभी भी दो तरह का होता है एक persphalactic होता है कि jeज हो ही ना इसके लिए हमके क्या करना है एक है कि jeज हो गया तो हमें क्या करना है तो digit ना हो इसके लिए fluoride treatment है, patient education है, parent education है. DG जब हो ही गया, तो corrective treatment है, जैसे बच्चे को थुरा सा blackness आया टूथ में, तो हम लोग वो black part को remove करके, उसमें हम लोग restoration कर देते हैं, feeling कर देते हैं, तो बच्चे को लंबे time तक चलता है. अब अगर मान लिजिए कि parent ने बहुत दिन तक नहीं देखा, वो extend कर गया, till pulp. Pulp हम लोग करते हैं, जहां tooth का नस होता है, तो जब नस तक आएगा तब बच्चों को दर्द होना शुरू होता है. ऐसे cases में हम लोग क्या करते हैं, कि उसका pulpotomy होता है बच्चों में, या pulpectomy होता है, मतलब आधा pulp के part को हटा दीजिए, बाकी को रहने दीजिए, और नहीं, अगर अंदर तक damage और बह गया है, तो जतना तक damage part है, उसको remove कर दीजिए, basic बात यहीं है, और उससे tooth को protect कीजिए बच्चों में acrylic crown और stainless crown का technique यूज़ किया जाता है, तो अगर बच्चे का tooth knowledge हाफ से जादे damage हो या protect करने की जरूरत हो, तो ऐसे cases में बच्चे को crown भी देते हैं, RCT के बाद या pulpotomy के बाद